ओम सिरी गने साय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तू आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 नवंबर रविवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन मेथुन राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मित्वन दासी वालों के लिए रविवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने कर छित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपके आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके वेविसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा सामंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तो साथी साथ धर में क्रिया कलापों में विविरत दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भ प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्य ही प्राप्त होगा दोस्तो यह आप मानकर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आपके लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रद दूग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बड़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उरजा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर सामना भी करेंगे और उस पर आपको सफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्या संसादनों को जुटाएं दोस्तो परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती हैं यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी या दोस्तो साथी साथ पैसे के लेंदेन में भी आज आपको साथदानी रखना आ हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्न लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस्थ से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तो साथी साथ क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अतियाव शक्ता है अन्यता विवाद की इस्तियां बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहें कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुचे जिया दोस्तों अगर आप परिवार को जोड़ कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतो के लिए तैयार रहना होगा अन्यता इस्तिती आपके नियंतर से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन सम्मंदित समस्याओं को भी सुलजाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तों साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा कर रही होगी कौँकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आफसर दिखाई नहीं दे रहां लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवश्कता नहीं हैं क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के सी रहने वाली हैं दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात सेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सक इसके लिए समय काफी अनुकूल है दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में गहनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रहनक शत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेंदेन में भी अधिक फायदा होगा रुके हुए सभी कर रहे आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आज आप नहीं योजनाएं बनाएंगे वैपार को लेकर भी आज आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तो साथ इसाथ आज आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविष्य में चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक थाबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो बुद्धीमानी से आप उरजा सक्त का प्रियोग करें ताकि आपको सारेरिक रूप से कोई परिसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तो साती साथ यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिसस साथ य साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदीशे निर्वत्र होने के बाद एक तामे का शिक का इसके बाद आप इस एक तामे के सिक्य को भगवान शुर्यदेव का इस मनन करते हुए बहते हुए जल में छोड़ दें और साथ इसाथ अपनी मनों काम नहीं मांगें या दूस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान शुर्यदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष् बनने लगेंगे दोस्तों भगवान शुर्यदेव का सिरवाद आपको टाप्त हो सच्ची दिल से कमेंट स्बोक्स में जै सुर्यदेव अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद